हाय गाइस, आप देख रहे हैं unique medicine YouTube channel. Guys कैसे हो आप? I hope कि आप अच्छे होंगे। गाइस आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं Q Gold F capsule के बारे में जानकारी। इस वीडियो में हम जानेंगे इस कैप्सूल के फ़ायदे क्या हैं, इसके ब्रांड नेम कौन-कौन से हैं, अगर ये मार्केट में आपको क्यू गोल्ड एफ के नाम से नहीं मिल पाता है तब आप किस नाम से आप इसको ख़रीद सकते हैं और इनके साइड इफ़ेक्ट क्या है, इस कैप्सूल का एमआरपी कितना होने वाला है। तो ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट देखते रहिए। वीडियो शुरू करते हैं। Q gold F capsule Pharmed company की मैन्युफैक्चरिंग है और अगर हम बात कर लें इसके एमआरपी की, सबसे पहले इसका एमआरपी देख लेते हैं कि ये हमें कितने रुपए में मिल जाता है। तो दोस्तों ये आपको दो सौ छियानवे रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग दो दो हज़ार बीस की है और एक्सपायरी दस दो हज़ार इक्कीस की है, यानी ये अक्टूबर 2021 तक की एक्सपायरी डेट है। दोस्तों इस कैप्सूल का जो कॉम्बिनेशन है वो इसमें आप देख सकते हैं अलग तरह के साल्ट को मिलाकर इसको बनाया गया है, यानी इसको कंपोज किया गया है। और हम जानेंगे कि इसमें जो साल्ट कंपोजिशन है उसका कॉम्बिनेशन कितना होने वाला है और इसके क्या-क्या फ़ायदे रहने वाले हैं। सबसे पहले जान लेते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों इस कैप्सूल का यूज हमारे बॉडी की जो सेल्स होती हैं उनको ग्रोथ करने के लिए और उनकी मेंटेनेंस के लिए इस कैप्सूल का यूज डॉक्टर रोगी को कराते हैं। कैप्सूल एक antioxidant का काम करता है। बॉडी का oxidizing molecules की वजह से जो हमारी बॉडी डैमेज होती है या जो हमारी बॉडी पर इफेक्ट होता है उसको ये होता है। दोस्तों इस medicine के कंपोजिशन की अगर हम बात कर लें तो आप यहाँ देख सकते हैं इसमें L-Arginine इंडियन फार्माकोपिया की गाइडलाइन के अनुसार 500 सौ एम जी डाला गया है। इसके साथ इसमें आ जाता है Folic Acid इंडियन फार्माकोपिया की गाइडलाइन के अनुसार 500 सौ एम सी जी की मात्रा में डाला गया है। दोस्तों इसके साथ ही प्रीडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है और इसमें यूबीडेरकैनोन यूएसपी है 15 एम जी और इसके साथ ही विटामिन बी ट्वेल्व मिल जाता है आपको, 2.5 एम सी जी Lycopene मिल जाता है, पाइपरिन मिल जाता है और इसके साथ ही मिल जाते हैं आपको एक्सिपिएंट्स। तो ये इस medicine का कंप्लीट आप देख सकते हैं कि इसका जो भी सारा कंपोजिशन यहाँ देखने को मिल जाता है। गाइस बात कर लें इनके बेनिफिट्स, यानी हर एक medicine है इसके क्या-क्या बेनिफिट हैं। तो गाइस इसमें जो आपको L-Arginine है वो जो लेडीज़ होती हैं उनमें ओवेरियन फंक्शन को इम्प्रूव करता है, यानी उनकी जो गर्भधारण की क्षमता है या गर्भाशय से रिलेटेड यानी जो अंडाशय से रिलेटेड जो भी उनकी समस्या होती है उसमें ये बहुत अच्छा अपना काम करता है, प्रेगनेंसी रेट को बढ़ाता है और इन सब चीज़ों को मेंटेन करता है, यानी ओवेरी से रिलेटेड जो भी इसके फंक्शंस हैं उनको मेंटेन करने का काम करता है।
दोस्तों बात कर लेते हैं Lycopene की। Lycopene हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल से, यानी जो डैमेजिंग सेल्स होते हैं उनसे बचाता है, यानी हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल से बचाता है, डैमेजिंग सेल्स को रिपेयर करता है, इनकी ग्रोथ को बढ़ाता है और इनको मेंटेन करने का काम करता है। इसके साथ ही आ जाते हैं इसमें विटामिन्स। तो विटामिन्स हमारे शरीर के अलग अलग चीज़ों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि विटामिन्स की कमी से होने वाले विभिन्न प्रकार के रोगों को रोकने में मदद करता है। अब बात कर लेते हैं हम पाइपरीन की। पाइपरीन के केस में दोस्तों क्या होता है कि ये हमारे वेट मैनेजमेंट को ठीक रखता है, यानी हमारा वजन न बढ़ने देता है न कम होने देता है, यानी वेट का मैनेजमेंट करता है, डाइजेशन से रिलेटेड समस्या को ख़त्म करता है, सर्दी खांसी को दूर करता है, पेट में अल्सर होने से बचाता है और इसके साथ ही हमारे बालों में जो डेंड्रफ हो जाता है, हेयर लॉस की समस्या रहती है, उसको ख़त्म करने का काम करता है और हमें स्ट्रेस फ्री रहने में मदद करता है। गाइस अब जान लेते हैं इसके कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस के बारे में। तो ये आपको दो कैप्सूल अ डे और as directed by the physician, तो ये इसकी डोज की बात हो जाती है। डोज हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार रहती है। इन जनरल केस अगर डॉक्टर आपके यूज़ कराते हैं तो वो एक से दो कैप्सूल दिन में आपको यूज़ करा सकते हैं। तो वो आपकी जो भी बॉडी की रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स की मात्रा है उसको देखते हुए आपको इसका यूज़ करा सकते हैं। स्टोर करने का इसका जो इंडिकेशन है वो ये है कि 25 डिग्री से ज़्यादा इसको तापमान पे स्टोर नहीं करना है, यानी 25 डिग्री सेल्सियस से नीचे के टेम्परेचर भी स्टोर करना है। इसको ड्राई और डार्क प्लेस में रखना है, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। यहाँ हो जाता है इसका मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर। इसके साथ ही ये आपको एक स्ट्रिप में 10 कैप्सूल देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इस स्ट्रिप में कितने कैप्सूल और किस तरह से निकलने वाले हैं। तो दोस्तों ये कैप्सूल कुछ इस तरह से होने वाले हैं। जान लेते हैं इसके ब्रांड्स नेम। अगर ये दवाई आपको क्यू गोल्ड एफ के नाम से मेडिकल स्टोर पर नहीं मिल पाती है तब आप इसको Q gold M, Q gold, G gold capsule, Neurokind gold capsule और न्यूरोकाइंड कैप्सूल के नाम से भी ले सकते हैं। बट इन केस न्यूरोकाइंड और न्यूरोकाइंड गोल्ड में कुछ medicine का कॉम्पोजिशन का हल्का सा फ़र्क हो सकता है, तो ये आप अपना देखकर और अपने डॉक्टर को दिखाकर ही इसका यूज़ करें। बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। कुछ पेशेंट्स में इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं। हो सकता है कुछ पेशेंट को इसको लेने के बाद उनको उल्टी जैसा फील हो, यानी मितली आ सकती है, जी मिचला सकता है या पेट में जलन हो सकती है। गाइस इसके साथ ही उनको बॉडी पर कहीं लाल चकत्ते यानी रेडनेस वगैरह हो सकती है और गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो ये कॉमन जनरल साइड इफ़ेक्ट इसके देखने को मिल जाते हैं, लेकिन ये सभी पेशेंट में नहीं मिलते हैं, कुछ पेशेंट में ये साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं।
तो दोस्तों, इस तरह से अगर आपको किसी को कोई साइड इफ़ेक्ट मिलता है तो फर्दर तुरंत इस दवाई को रोककर अपने डॉक्टर को बताएं, उनकी सलाह के अनुसार आगे का दवाई का सेवन करें। इसी उम्मीद के साथ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं ताकि उनको ये हेल्पफुल जानकारी मिल सके। आप देख रहे थे unique medicine यूट्यूब चैनल। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, नई जानकारी के साथ। सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching the video. Good bye, जय हिंद।